Good morning student, class tenth physics. हम स्टडी कर रहे हैं chapter number fourteen sources of energy. आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि Nuclear energy क्या होती है। Nuclear energy के बारे में हम रीड करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि Nuclear energy क्या होती है। Nuclear energy can be used to generate electricity by means of nuclear fission. In a circular reactor, the nuclear fuel is used to carry out sustained fission chain reaction to produce electricity at a controlled rate. मतलब जब किसी न्यूक्लियर को हम क्या टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो डेफिनेटली उसमें से क्या अ, निकलती है, इलेक्ट्रिसिटी नि, निकलती है। उसी को क्या करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, Nuclear energy. मतलब जब एक न्यूक्लियर टू अलग-अलग पार्ट्स में, दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड होता है, तब उसमें से डेफिनेटली एक एनर्जी निकलती है और उसको हम एनर्जी का यूज़ काय में करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, Nuclear energy. हिंदी में होता है परमाणु ऊर्जा। परमाणु ऊर्जा का उपयोग परमाणु विखंडन के माध्यम से बिजली उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है। एक परमाणु रिएक्टर में नियंत्रित दर पर बिजली का उत्पादन करने के लिए निरंतर विखंडन श्रृंखला प्रतिक्रिया करने के लिए परमाणु ईंधन का उपयोग किया जाता है। अब हम देखेंगे कि Nuclear energy क्या होता है। A reaction in which the nucleus of an atom undergoes a chain to form a new atom and releases an enormous amount of energy is called as nuclear energy. मतलब अगर किसी न्यूक्लियाई में एक, अ, दो पार्ट्स में डिवाइड होता है या दो पार्ट्स आपस में मिलके बड़ा न्यूक्लियाई बनाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि दोनों ही कंडीशन में बहुत सारी एनर्जी निकलती है और उसी एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, Nuclear energy. Clear? There are two distinct way of obtaining nuclear energy. मतलब दो अलग-अलग प्रकार की एनर्जी होती है। एक है, now the first one is nuclear fission and second nuclear fusion. Energy released when some changes take place in the nuclei of the atom of a substance is called nuclear energy. मतलब जब किसी एटम के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं तो चेंजेस होने के कारण जो एनर्जी प्रोवाइड होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, nuclear energy. It is used for heat generation, fuel for marine vessels. मतलब इसका यूज़ हम अधिकतर कहाँ करते हैं कि हीट हीट जनरेटर मतलब गर्मी बढ़ाने के लिए किया जाता है। और मोस्टली इसका यूज़ क्या कहा जाता है कि जो समुद्र के अंदर जो जहाज़ चलते हैं, मराइन वेजल्स, मतलब जो बड़े-बड़े टैंक समुद्र के ठीक अंदर चलते हैं, उसमें जो फ्यूल का यूज़ किया जाता है वो ऑलमोस्ट यही वाले फ्यूल का यूज़ किया जाता है। हिंदी में हम कहते हैं Nuclear energy को नाभिकीय ऊर्जा। वह अभिक्रिया जिसमें परमाणु के नाभिक में परिवर्तन होकर एक नया परमाणु बनता है और भारी मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है, नाभिकीय ऊर्जा कहलाती है। परमाणु ऊर्जा प्राप्त करने के दो अलग-अलग तरीके होते हैं। मतलब नाभिकीय ऊर्जा दो प्रकार की होती है। पहला परमाणु विखंडन, जो कि नाम से ही लग रहा है विखंडन मतलब दो या दो से अधिक पार्ट्स में डिवाइड होना। दूसरा है परमाणु संलयन। संलयन मतलब जुड़ना, दो या दो से अधिक एटम या परमाणु आपस में क्या होते हैं, जुड़ते हैं। तो दोनों ही कंडीशन में भारी मात्रा में क्या होती है, ऊर्जा निकलती है और उसी ऊर्जा को हम क्या बोलते हैं, नाभिकीय ऊर्जा, क्योंकि जो नाभिक के द्वारा निकलती है। अर्थात किसी पदार्थ के परमाणु के नाभिक में कुछ परिवर्तन होने पर मुक्त होने वाली ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। इसका उपयोग गर्मी पैदा करने, समुद्री जहाज़ों के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। अब हम देख लेते हैं बाय डायग्राम। न्यूक्लियर फिजन मतलब अलग-अलग पार्ट में, जैसे हमारा एक न्यूक्लियर है, एक ही है। न्यूक्लियर फिजन देखो बहुत सारे पार्ट बन गए, मतलब इस न्यूक्लियर के अंदर भी बहुत सारे ऐसे छोटे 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 पार्टिकल होते हैं, जो कि आपको बड़े फॉर्म में हम यहाँ दिखा रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे प्लस होते हैं न्यूक्लियर के अंदर। फिर ये प्लस क्या करते हैं आपस में ऐसे कि अब ये टूटने वाले हैं, और फिर जैसे ये क्या है दो पार्ट में टूट जाते हैं, तो जैसे ये ब्रेक हुए तो यहाँ से क्या निकली, एनर्जी। बहुत सारी एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, और इसी एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, Nuclear energy. अब जैसे ये पार्ट्स में डिवाइड हुए, ये यहाँ चले गया, एक यहाँ चले गया, ये चले, फिर आगे जाके ये और यहाँ पे चले गया, यहाँ चले गया, यहाँ ये चले गया, ये चले गया, मतलब और छोटे छोटे पार्ट्स में क्या होगा, ये चे होते जाएगी। मतलब एक न्यूक्लियर से बहुत सारे ऐसे असंख्य पार्टिकल बन जाते हैं हमारे पास। तो न्यूक्लियर के अंदर क्या होते हैं, बहुत सारे प्रोटॉन होते हैं, तो ये प्रोटॉन अलग-अलग पार्ट्स में क्या होते हैं, डिवाइड होते जाते हैं। जितने पार्ट्स में ये डिवाइड होंगे उतनी ही हमारे पास एनर्जी रिलीज होती है और उसी को हम बोलते हैं Nuclear energy, और ये चेन रिएक्शन इसी को बोलते हैं।
क्लियर? मतलब न्यूक्लियर फिजन का अगर एक और डायग्राम देखें तो ये हो गया एक पार्टिकल, उससे देखो कितने सारे पार्टिकल बनते जाते हैं। तो यही क्या होता है न्यूक्लियर फिजन। और एक यहाँ पे छोटा सा देके रखा है न्यूक्लियर फ्यूज़न, मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल आपस में मिलकर एक बड़ा पार्टिकल बनाते हैं, उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूज़न। अब न्यूक्लियर फिजन की अगर हम प्रॉपर वे में डेफिनेशन देखें तो क्या होगी? Nuclear fission is the process where a heavy atom uranium और plutonium is bombarded with neutrons that split the atom to give lighter nuclei. मतलब एक न्यूक्लियर फिजन क्या रहता है, बहुत एक हैवी पार्टिकल है जिसमें यूरेनियम और प्लूटोनियम होता है, और जैसे ये स्प्लिट होता है तो लाइट वेट, डेफिनेटली अगर सपोज एक एग्जांपल ये टेन के जी का है तो दो अलग-अलग पार्ट में हुआ तो डेफिनेटली इनका वेट कम हो जाएगा, मतलब लाइट न्यूक्लाई में, अ, कन्वर्ट हो जाता है। This process release trim, tremendous amount of energy, मतलब बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी, अ, रिलीज होती है। For example fission of one atom of uranium gives ten million times the energy of combustion of one atom of carbon from coal. मतलब इसमें इतनी एनर्जी होती है कि एक एटम की अगर हम बात करें यूरेनियम के एक एटम की, तो हमें कितनी एनर्जी मिलती है, ten millions times of energy combustion, मतलब कार्बन के एक एटम को, अ, अ, कंबस्ट करने के लिए टेन मिलियंस, टेन के साथ मिलियंस वर्ड लग गया, मतलब ten millions times of energy निकलती है। एडवांटेज ऑफ Nuclear energy, सबसे पहले हम एडवांटेज देख लेते हैं। The alternative sources of energy due to depletion of fossil fuels. From a small amount of fuel a large amount of energy is release. मतलब इसको यूज़ करने के लिए हमें केवल थोड़े से ही फ्यूल की रिक्वायरमेंट रहती है, लेकिन लार्ज स्केल पर हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, एनर्जी रिलीज होती है। डिसएडवांटेज क्या है इसका, risk of nuclear waste leakage, light cost of, uh, setting up of nuclear plant, pollution of environment. मतलब ये सारे क्या है उसके डिस, अ, डिसएडवांटेज है। अब हिंदी में अगर हम देखें, परमाणु ऊर्जा के लाभ, जीवाश्म ईंधन की कमी के कारण ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत है। थोड़ी मात्रा में ईंधन से बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। परमाणु ऊर्जा के नुकसान, परमाणु कचरे के रिसाव का खतरा, परमाणु संयंत्र की स्थापना की उच्च लागत और पर्यावरण का प्रदूषण। ये सब क्या है, Nuclear energy के एडवांटेज और डिसएडवांटेज।
अब देखेंगे न्यूक्लियर फ्यूज़न। हमने पहले इसमें देखा था न्यूक्लियर फिजन, अब हम देखेंगे न्यूक्लियर फ्यूज़न। फ्यूज़न का मतलब है आपस में जुड़ना, मतलब संलयन। ये अलग-अलग है, सपोज ये ड्यूटेरियम है, ये ट्राइटेरियम है, दोनों आपस में। ड्यूटेरियम मतलब जिसमें कितने पार्टिकल होंगे, दो। ट्राइटेरियम नाम से ही लग रहा है जिसमें कितने पार्टिकल है, तीन। आपस में मिलके क्या बन गया, फ्यूज़न। तो देखिए नंबर ऑफ पार्टिकल कितने हो गए, फाइव। तो डेफिनेटली जैसे ये जुड़ेंगे तो हमारे पास क्या होगा, एनर्जी क्या हो गई, रिलीज हुई। तो अगर कोई न्यूट्रॉन दो पार्ट में डिवाइड हो या दो या तीन पार्ट आपस में मिलके बड़ा न्यूक्लियाई बनाता है, दोनों ही केस में, दोनों ही केस में हमारे पास क्या होती है, एनर्जी रिलीज होती है। Fusion means combining lighter nuclei to produce a heavier nuclei, मतलब दो अलग-अलग लाइट वेट के न्यूक्लियाई आपस में मिलके एक बड़ा हेवी न्यूक्लियाई बनाते हैं। यूजुअली हाइड्रोजन और hydrogen isotopes to create, uh, helium. It is release a huge amount of energy. The mass deficit between the product and reactant are given by Einstein equation E equals to M C square. अगर हम डिफरेंसेस देखें तो डिफरेंसेस क्या होंगे, देखिए difference between nuclear fission and fusion. This is nuclear fission और न्यूक्लियर फ्यूजन, ये वर्ड इधर आ गया, इसको इधर कर लीजिए। अब देखिए it is, uh, it involves breaking of a heavy nuclei into lighter nuclei. ठीक है, अगर हम देखें कि ये हेवी को काय में करता है कन्वर्ट, लाइट में, और यहाँ पे क्या है, it involves the binding of two nuclei, मतलब यहाँ पे दो पार्टिकल आपस में क्या होंगे, जुड़ेंगे, और यहाँ पे क्या होते हैं, एक पार्टिकल दो अलग-अलग पार्ट में जाएगा। सेकेंड है it is carried out by the bombardment of neutron over a heavy nucleus, मतलब यहाँ पे एक हैवी न्यूक्लियस का निर्माण होता है। It is carried out by heating and extreme temperature, मतलब यहाँ पे एक्सट्रीम टेम्परेचर मतलब इसका तापमान क्या होता है, बहुत ही अधिक होता है। It is a chain reaction, ये डेफिनेटली चेन है, यहाँ पे दो में कन्वर्ट हुआ, फिर ये दो, फिर दो में कन्वर्ट होगा, इसको हम बोलते हैं चेन रिएक्शन, जबकि इसमें कोई चेन रिएक्शन नहीं होती है। फोर्थ है it is a control process, मतलब इसको हम आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन इसको कंट्रोल करना इम्पॉसिबल है, इसलिए हम इसे बोलेंगे it is uncontrolled process. Fifth है it produces an enormous amount of energy, इसमें मतलब बहुत सारी मात्रा में एनर्जी निकलती है। It produce more energy, इसमें बहुत मात्रा में भी एनर्जी निकलती है। तो ये इस तरीके की क्या है, एग्जाम्पल है।
जो दोनों पार्टिकल में क्या डिफरेंसेस क्रिएट करते हैं। इसमें और भी एग्जांपल्स है जिसमें आप समझ सकते हैं कि न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूज़न क्या होता है। Thank you.